Hello doston, welcome to TECHSUP TOOLZ. और दोस्तों आज हम इस Video में बात करने वाले हैं indian tiktok, जी हाँ inditok application के बारे में। दोस्तों ये एक ऐसी application है जिसको यूज़ करके आप काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो सकते हैं, साथ-साथ पैसे भी कमा सकते हैं। तो सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ मैं लेके आता रहता हूँ। और दोस्तों इस Video को शुरू से लास्ट तक देखें, क्योंकि इस Video में मैं आपको बताऊंगा कि आपको inditok application कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे अच्छी तरीके से यूज़ करना है और कैसे ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर में जाके inditok सर्च करना है। कुछ ऐसा लोगो है inditok application का। दोस्तों इस application को आप मेरे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपको ओपन पे क्लिक करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ अपनी प्रोफाइल का जो ऑप्शन है इसमें जाना है। यहाँ पे जाके आपको अपनी प्रोफाइल कंप्लीट करनी है। तो चलिए अपने प्रोफाइल के ऑप्शन में चलते हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। आप फेसबुक से लॉगिन कर सकते हैं या गूगल से लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पे लॉगिन करने के लिए आपको साइन अप विद ईमेल का ऑप्शन अभी यूज करना है। साइन अप विद गूगल दोस्तों इसलिए करवा रहा हूं क्योंकि यहाँ पे आपको अपना पेटीएम नंबर डालना होगा ताकि application आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर पाए। तो यहाँ पे आपको दोस्तों अपना फर्स्ट नेम लिखना है, उसके बाद यहाँ पे लास्ट नेम लिखना है, यहाँ पे अपना पेटीएम मोबाइल नंबर, दोस्तों पेटीएम मोबाइल नंबर लिखना है और उसके बाद यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी, उसके बाद क्या यूजर नेम रखना चाहते हैं आप application पे वो लिखना है। उसके बाद एक अच्छा सा पासवर्ड सेट कर लेना है, फिर पासवर्ड सेम आपको यहाँ पे टाइप कर देना है और उसके बाद अगर आप किसी के रेफरल से आए हैं तो यहाँ पे आपको Refer Code एंटर कर देना है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ से मैंने अपनी सारी एंट्रीज कंप्लीट कर ली हैं। यहाँ पे मैंने अपना पहला नाम, उसके बाद लास्ट नेम, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल दिया, उसके बाद यहाँ पे ईमेल एड्रेस डाल दिया, उसके बाद यहाँ पे यूज़र नेम मैंने चूज़ कर लिया, यहाँ पे एक अच्छा सा पासवर्ड, उसके बाद सेम पासवर्ड यहाँ पे मैंने एंटर कर दिया है दोस्तों। उसके बाद Refer Code मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जो कि आपको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेना है और उसके बाद दोस्तों ये जो रेड ऑप्शन आ रहा है एरो का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका साइन अप दोस्तों यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा। साइन अप कंप्लीट करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपनी प्रोफाइल में जाना है। तो यहाँ मैं अपनी प्रोफाइल में दोस्तों क्लिक करता हूँ। प्रोफाइल में क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिट का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो कि आपको एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक अच्छी सी प्रोफाइल पिक्चर अपलोड कर देनी है। यहाँ पे अपने बारे में कुछ लिख देना है, जो भी हैं आप, आपकी क्या हॉबीज़ हैं वो भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस पहले से आ रहा है। और दोस्तों इस ऐप का सबसे अच्छा फीचर्स जो मुझे लगा है वो यहाँ पे आप अपनी इंस्टाग्राम आईडी लिख सकते हैं दोस्तों, और साथ ही साथ यहाँ पे आप अपने यूट्यूब चैनल का यूआरएल लिंक भी पेस्ट कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको इंस्टाग्राम का अपना यूज़र नेम डाल देना है, उसके बाद यहाँ पे आपको अपने यूट्यूब का यूआरएल पेस्ट कर देना है और उसके बाद यहाँ डन का जो ऑप्शन आ रहा है आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ से मेरी प्रोफाइल कंप्लीट हो गई है। उसके बाद चलते हैं यहाँ होम के ऑप्शन पे। तो होम के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ आपके सामने काफ़ी ज़्यादा वीडियोस आती जाएंगी, जिनको आप ऊपर की तरफ स्वाइप करते जाएंगे या नीचे की तरफ स्वाइप करते जाएंगे तो वीडियोस दोस्तों चेंज होती जाएंगी। अगर आपको ये दोस्तों Video पसंद आती है तो इस Video को आप यहाँ से लाइक कर सकते हैं। अगर कुछ कमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे कमेंट का ऑप्शन है। अगर इस Video को दोस्तों आप शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ से शेयर कर सकते हैं।
उसके बाद अगर इस वीडियो को दोस्तों डाउनलोड करना है तो यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर इस बंदे की प्रोफाइल में आपको एंटर करना है तो यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके आप प्रोफाइल में जा सकते हैं। साथ ही साथ इन्हें अगर फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ पे फॉलो भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको पॉपुलर वीडियोस देखना है तो यहाँ से पॉपुलर का भी ऑप्शन आपके सामने आता है। यहाँ से तीन ऑप्शन आपके सामने आएंगे, एक पॉपुलर का ऑप्शन, उसके बाद लाइव कॉन्टेस्ट का और उसके बाद फॉलोइंग का। तो यहाँ से अगर आप किसी को फॉलो कर रहे हैं तो उसकी वीडियो के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आपको लाइव कॉन्टेस्ट देखना है तो यहाँ से देख सकते हैं और पॉपुलर वीडियोज़ के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों सेकंड ऑप्शन आता है यहाँ पे सर्च का। तो चलिए सर्च के ऑप्शन पे चल के हम देखते हैं यहाँ पे आपको क्या करना है। यहाँ पे जिस बंदे का नाम आपको सर्च करना है, जिसका अकाउंट सर्च करना है, उसके अकाउंट को आप एंटर करेंगे और उसके बाद यहाँ पे उसका अकाउंट आपके सामने शो होने लगेगा। उसके बाद दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट बात आती है कि आपको अपनी वीडियो कैसे अपलोड करना है। तो उसके लिए यहाँ पे प्लस का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है जिस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ मैं प्लस के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्लिक here का ऑप्शन आएगा। अगर आपको अपनी वीडियो अपलोड करना है तो इस पर आपको एक बार फिर से क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप अपने कैमरा से वीडियो बना के अपलोड कर सकते हैं या फिर अपनी गैलरी से वीडियो बना के अपलोड कर सकते हैं। तो अगर आपकी गैलरी में पहले से कोई वीडियो है तो आपको गैलरी का ऑप्शन चूज कर लेना है। अगर आप कैमरा से वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कैमरा का ऑप्शन चूज कर लेना है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे मैं कैमरा के ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ क्योंकि मुझे कैमरा यूज़ करके वीडियो बनानी है। तो उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आपको फेस कैमरा करना है तो यहाँ पे क्लिक कर देना है या फिर बैक कैमरा करना है तो भी यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है फ्लैश का। आप फ्लैश यहाँ से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है एड साउंड में और अपना अच्छा सा गाना चूज कर लेना है दोस्तों। दोस्तों ऐड साउंड में जाने के बाद आपको काफ़ी ज़्यादा गानों के ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ पे गानों की भरमार है, आप कोई सा भी गाना चूज़ कर सकते हैं, नया पुराना कोई सा भी गाना आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको कोई गाना अपनी फेवरेट लिस्ट में ऐड करना है तो यहाँ से आप उसे ऐड भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ से एक गाने पर क्लिक करता हूँ दोस्तों। उसके बाद देखिए यहाँ पे टिक बन के आने लगा। अगर आपको ये गाना यूज़ करना है तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब ये गाना आपकी वीडियो में दोस्तों आ जाएगा। गाना चूज़ करने के बाद दोस्तों आपको अपनी पूरी वीडियो रिकॉर्ड कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पे जो टिक का ऑप्शन आ रहा है इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे टिक के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा फिल्टर्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। काफ़ी मज़ेदार मज़ेदार फिल्टर्स हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा फिल्टर्स के ऑप्शन मिलेंगे जिसे आप आगे भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं ब्लैक एंड वाइट फिल्टर को चूज़ कर लेता हूँ दोस्तों। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पे दोस्तों क्लिक कर देते हैं। दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद कुछ सेकंड आपकी वीडियो प्रोसेस होगी और उसके बाद अपलोड का ऑप्शन आपके सामने आने लगेगा। तो आपको क्या करना है, अपलोड पे क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वीडियो कितनी जल्दी और कितनी अच्छी तरीके से अपलोड हो रही है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं अपनी प्रोफाइल में आ गया हूँ और आप देख सकते हैं कि वीडियो कितनी अच्छी अपलोड हो गई। अगर आपको ये वीडियो दोस्तों डिलीट करना है तो उसके लिए आपको वीडियो पे टैप करना है।
ऐसे करके टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको डिलीट का ऑप्शन आने लगेगा, जिस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ और उसके बाद आपको यस पे क्लिक करना है। तो यहाँ से दोस्तों आपकी वीडियो डिलीट भी हो जाएगी। दोस्तों बात आती है कि आपको गैलरी से कैसे वीडियो अपलोड करना है, तो फिर से आपको प्लस के ऑप्शन में जाना है और उसके बाद अपलोड अनदर पे आपको दोस्तों क्लिक करना है और उसके बाद क्लिक here पे क्लिक कर देना है और उसके बाद दोस्तों अपनी गैलरी में चली जाना है, एक अच्छी सी वीडियो चूज कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे जल्दी से अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों बात आती है कि आपको इस application से कमाई कैसे करनी है, तो उसके लिए यहाँ पे दोस्तों चौथे ऑप्शन में आपको आ जाना है। यहाँ पे हम चौथे ऑप्शन में चलते हैं और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कॉन्टेस्ट चल रहे हैं। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कॉन्टेस्ट यहाँ पे पहले से चला रखे हैं दोस्तों, जिसकी डेट आपको मिल जाएगी यहाँ पे कि कॉन्टेस्ट कब से कब तक चलेगा। और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों इसका पूरा इन्होंने प्राइज मनी लिख रखा है कि कॉन्टेस्ट की शर्तें क्या है। यहाँ पे जैसे कि पहला कॉन्टेस्ट है, इन्होंने प्रथम विजेता को दोस्तों तीन सौ रुपये दे रहे हैं, सेकंड विजेता को दो सौ रुपये दे रहे हैं और थर्ड विजेता को दोस्तों ये सौ रुपये प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके लिए इन्होंने कुछ शर्तें रखी हैं दोस्तों यहाँ पे, जैसे कि जिसकी पिक्चर पे, जिसकी वीडियो पे सबसे ज़्यादा लाइक होंगे वो यहाँ से प्रथम पुरस्कार, सेकंड पुरस्कार भी लेके जा सकता है। और अगर आपकी वीडियो पे सबसे ज़्यादा लाइक हैं तो आपको पाँच सौ रुपये भी मिल सकते हैं दोस्तों। उसके बाद अगर आपको और पैसे कमाना है तो उसके लिए यहाँ पे चलते हैं हम अपने प्रोफाइल के ऑप्शन में दोस्तों। प्रोफाइल के ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पे आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको वॉलेट का ऑप्शन मिलेगा। तो चलिए वॉलेट के ऑप्शन में चलते हैं। वॉलेट के ऑप्शन में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे application के नए पैसा कमाने के फीचर्स आ जाते हैं। अगर आप कोई भी वीडियो देखते हैं तो आपको मिलता है एक पॉइंट। ऐसे ही अगर आप कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड करते हैं तो आपको मिलते हैं पांच पॉइंट। उसके बाद अगर आप कोई भी वीडियो इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक कहीं पे भी शेयर करते हैं तो आपको मिलते हैं दोस्तों पांच पॉइंट। और अगर आपके Refer Code से कोई इस application को डाउनलोड करता है दोस्तों तो आपको पूरे मिलेंगे बीस पॉइंट। दोस्तों जैसे ही यहाँ पर आपके एक हज़ार पॉइंट कंप्लीट हो जाते हैं वैसे ही आप अपना विड्रॉल लगा सकते हैं और पेटीएम से मनी ट्रांसफर कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि आपको विड्रॉल कैसे करना है मनी, तो उसके लिए यहाँ पे मैं बैक जाता हूँ दोस्तों और उसके बाद यहाँ पे एक आपको डॉलर का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। सिंपली क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप पेटीएम पे चले जाएं, पेटीएम के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ही आपके एक हज़ार पॉइंट कंप्लीट हो जाएंगे यहाँ पे आपका एक डॉलर कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों, जिसको आप यहाँ पे अपने पेटीएम रजिस्टर नंबर पे विड्रॉल कर सकते हैं। विड्रॉल करने के लिए दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार से फिर से अपना रजिस्टर नंबर लिख देना है। उसके बाद आपको कितने पॉइंट विड्रॉल करने हैं, मतलब एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, वो आपको यहाँ पे लिख देना है और उसके बाद रिक्वेस्ट पेमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। ये पेमेंट दोस्तों इंस्टेंट भी आता है या फिर इसे आने में एक से दो घंटे का टाइम भी लग सकता है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि इस application से रिलेटेड मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हैं। अगर आपको अब भी कोई और डाउट है दोस्तों तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं, जहां पे मैं आपके सारे कमेंट्स का रिप्लाई करूंगा। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। Thank you so much for watching this video and thank you so much for supporting this channel.